आज हम बना रहे हैं खट्टे मीठे Masala Aloo। तो उसके लिए हमने कुकर में फोर बिग साइज़ के टोमेटो पोटैटोज़ लिए हैं और उसको हमने कट करके ले लिए हैं और इसमें हम डाल रहे हैं वन टेबल स्पून नमक और हमने डाला है हींग टू पिंच, काला मिर्च पाउडर हाफ़ टी स्पून, शक्कर वन टीस्पून और हम ऑयल डालेंगे वन फोर्थ कप और धनिया पाउडर डालेंगे वन टेबल स्पून और हाफ़ टी स्पून हमने ज़ीरा पाउडर डाला है, वन टेबल स्पून हमने कश्मीरी लाल मिर्च डाली है, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ़ टी स्पून हमने डाला है मैगी मैजिक मसाला। तो ये हमारा होममेड मसाला है। इसे हम अच्छे से मिक्स करके और फिर उसके बाद कुकर की लिड को लगाकर हम इसे एक सीटी लेने के बाद पाँच से दस मिनट के लिए लो फ्लेम पर रखने के बाद इसे ओपन कर रहे हैं। तो देखिए हमारे आलू बिल्कुल अच्छी तरीके से गल चुके हैं। हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे, एक बार हिला देंगे और इसमें हम आ, हरा धनिया डालेंगे क्योंकि हरा धनिया के बगैर तो चाट में कोई ना दिखने में मज़ा है और ना खाने में मज़ा है। और हम इसमें खट्टा डाल रहे हैं जो हमने जैगरी और टमराइंड या इमली और गुड़ को मिला के बनाया था। तो इसको हम अब सर्विंग डिश में निकाल रहे हैं। और हमने कुछ जो है ये नल्ली जो आती है इस तरीके की, तो ये हमने घर में ही इसे फ्राई किया है और इसके साथ हम इसे सर्विंग के लिए निकाल रहे हैं। तो ये कुछ सेव थी हमारे पास जिसको हम यूज़ कर रहे हैं सर्विंग के लिए। और वैसे भी Masala Aloo को खा सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। और इसके क्रिस्पी नल्ली जो आती है उसके साथ तो बच्चों की बहुत फेवरेट है ये और बहुत मज़ा आता है बच्चों को इस तरीके से खाने में। तो आप इस तरीके से भी इसे सर्व कर सकते हैं। पर एक बहुत ही मज़ेदार स्नैक है और बहुत अच्छा लगता है इसे खा के, मज़ा आता है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए।